भारत और ऐस्फिलिया के बीच में इंदॉर में तीसरा टेस्ट मैच आज से शुरू हुआ है और पहले ही घंटे में इतना कुछ हो गया जिसकी उमीद भारतिया फैंस को तो कता ही नहीं थी पिच को लेकर लगातार बात हो रही थी लेकिन इंदॉर में आस्फिलिया की फिर्की के आगे भारत को जिस तरीके से फेल होगा इसका अंदाजा किसी को भी नहीं था भारत ने इस मैच में टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया और इसके साथ ही ये लग रहा था कि टीम इंडिया बोट पर एक बड़ा स्कोर लगाईगी लेकिन रोहित शर्मा का ये फैसला एक ब्लंडर साबित हुआ पहले सेशन में ही टीम इंडिया की वो इस्तिती हो गई जो पिछले कुछ मैचिस में आस्ट्रिलिया की हुआ करती थी अभी सो रंग का आंकड़ा भी पार नहीं हुआ था और टीम इंडिया के साथ विकेट गिर चुके थे शुरुआती दो घंटे यानि की पहले सेशन में टीम इंडिया ने सिर्फ 84 रं बनाए और अपने साथ विकेट गमा दिये और ये साथों के साथ विकेट आस्ट्रिलिया के स्पिनर्ज ने लिए यानि कि टीम इंडिया जिस जाल में आस्ट्रिया को फसानी की कोशिश में थी उसमें खुद यहां पर फस गई छटे ओवर में रोहित शर्मा की रूप में पहला विकेट गिरा रोहित शर्मा 12 रन बना कर आउट हुए उससे बाद 8 वे ओवर में शुम्मंगिल का विकेट गया शुमंगिल ये 30 रन बना कर आउट हुए और पुजारा सिर्फ एक रन बनाकर आउट हुए इससे बाद 11 वे ओवर में भहरत को चौता जटका लगा और ये जटका रविंद्र जड़ेजा के रूप में था पचास से जादा गेन ने खेल चुके थे और क्रीस पर मौजूद थे पिछ को अच्छी तरह से समझ रहे थे लेकिन टॉड मर्फी की एक गेन पर विराट कोली भी अलबी डबलू आउट हुए इसके साथ ही भारत को 70 रन पर छटा जटका लगा विराट कोली के विकेट के बा पर फिर से हावी होकर टीम इंडिया की लाज बचा पाएंगे प्लीज कॉमेंट जरू कीज़े ये वीडियो पसंद आयो तो उसको लाइक करें शेयर करें और क्रिकेट की खबरों से जोड़े रहने के लिए खबर बिबाग को सब्सक्राइब करना ना भूले